Hello friends, welcome to my study feed channel. दोस्तों, आज का टॉपिक है अधिगम यानी सीखने के स्थानांतरण के सिद्धांत। पिछले वीडियो में मैंने अधिगम या सीखने के या प्रशिक्षण का स्थानांतरण क्या होता है या कितने प्रकार का होता है उसके बारे में बताया था, उसे आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के देख लीजिए। तो आज बात करने वाले हैं अधिगम सीखने के स्थानांतरण के सिद्धांत। जैसा कि पिछले वीडियो में बताया कि अधिगम सीखने के स्थानांतरण के प्रकार जो है तीन प्रकार के धनात्मक, ऋणात्मक और शून्यात्मक होते हैं। एक डायमेंशन या दिशा के आधार पर क्षैतिज, ऊर्ध्व और द्विपार्श्विक अंतरण होते हैं, अंतरण यानी स्थानांतरण होता है। तो आ, आज हम बता रहे हैं कि अधिगम सीखने के स्थानांतरण के सिद्धांत कौन कौन से हैं। जैसा कि इसके अंतर्गत मानसिक अनुशासन का सिद्धांत, सामान्य अवयव यानी तत्वों का सिद्धांत, सामान्यीकरण का सिद्धांत, आरोपण का सिद्धांत, लर्निंग टू लर्न व आदर्शों व मूल्यों का सिद्धांत आता है। तो पहला है मानसिक अनुशासन का सिद्धांत। मानसिक अनुशासन का सिद्धांत यानी मेंटल डिसिप्लिन थ्योरी, इसके प्रतिपादक थे विलियम जेम्स। ठीक है, इसके प्रतिपादक कौन थे? विलियम जेम्स। इनका इस सिद्धांत में कहना था कि जरूरी नहीं है कि सीखने का स्थानांतरण हो। उनका कहना था कि यह हमारे मानसिक स्थिति पर निर्भर करता है। ठीक है, और नेक्स्ट सिद्धांत है समान अवयव यानी तत्वों का सिद्धांत। जैसा कि आप इसको समझ गए होंगे, जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में सीखने के नियम थार्नडाइक के बताया था, उसमें गौण नियम में समान तत्व का सिद्धांत था, जिसमें यह सादृश्यता के नियम के विस्तार करता है। यहाँ पे आप समान तत्वों का सिद्धांत किसने दिया है, इसके प्रतिपादक कौन है, तो थार्नडाइक हैं। ठीक है, सदृशता के नियम के यहाँ विस्तार किए हैं वो। उनका कहना है कि एक प्रकार की परिस्थिति में प्राप्त अनुभव और प्रयोग दूसरे परिस्थिति में करते हैं, यानी पूर्व के ज्ञान का अनुभव नवीन ज्ञान के अर्जन में सहायता करता है। नेक्स्ट है, तीसरा है सामान्यीकरण का सिद्धांत। इस सिद्धांत के प्रतिपादक हैं, सामान्यीकरण के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? चार्ल्स वुड। ठीक है, चार्ल्स वुड है। इन्होंने क्या किया कि इन्होंने प्रयोग के लिए दो बच्चों को, बच्चों की दो टोलियां ली, दो टोलियों में बांटा और दोनों टोलियों में बांटकर पानी के अंदर किसी वस्तु को रख दिया और उस पर निशान लगाने का प्रशिक्षण दिया। ठीक है, एक टोली को प्रशिक्षण दिया, यानी कि एक समूह को बच्चों के अपवर्तन का नियम समझाया दिया, तब उनको निशाना लगाने के लिए प्रशिक्षण दिया। अतः पहली टीम जो है, टीम के द्वारा निशाना सटीक लग रहा था और दूसरी टोली को उन्होंने अपवर्तन के विषय में जानकारी नहीं दी थी और दूसरी टीम का निशाना सटीक नहीं लग रहा था। ये उनका सामान्यीकरण का सिद्धांत था, इन्होंने प्रयोग किया।
ठीक है, इसलिए उनका कहना था कि प्रशिक्षण और क्या कहा, अनुभव और ज्ञान की बहुत जरूरी है। और नेक्स्ट सिद्धांत है आरोपण का सिद्धांत। इस सिद्धांत के प्रतिपादक गेस्टाल्टवादियों द्वारा इसको दिया गया है। और आरोपण का अर्थ होता है आरोपित करना या थोपना। ठीक है, इसमें है कि एक गेस्टाल्ट का दूसरे प्रकार के गेस्टाल्ट के ऊपर आरोपण करना। ठीक है, एक गेस्टाल्ट का दूसरे प्रकार के गेस्टाल्ट के ऊपर आरोपण करना, अर्थात एक प्रकार के संज्ञानात्मक क्षमता का उपयोग दूसरे प्रकार के संज्ञानात्मक क्षमता में करना है। ठीक है, संज्ञानात्मक मतलब ज्ञान ही होता है, संवेग होता है, संवेदना होता है। ठीक है, तो एक प्रकार के ज्ञान का क्षमता का उपयोग दूसरे प्रकार के ज्ञान और क्षमता में करना, उनका कहने का मतलब यही है, यानी कि पूर्व की परिस्थिति का अनुभव दूसरे प्रकार की परिस्थिति में करना। ठीक है, नेक्स्ट सिद्धांत है लर्निंग टू लर्न। इस सिद्धांत के अनुसार कार्य को करते करते नवीन प्रकार का कार्य भी प्राणी सीख लेता है। लर्निंग टू लर्न यानी लगातार सीखना, यानी कार्य को करते करते नवीन प्रकार का कार्य भी प्राणी सीख लेता है। नेक्स्ट सिद्धांत है आदर्शों व मूल्यों का सिद्धांत। ठीक है, आदर्शों व मूल्यों का सिद्धांत, इसके प्रतिपादक है डब्ल्यू सी बैगली। तो दोस्तों ये था छोटा सा वीडियो जो इम्पोर्टेंट है एंड सभी के सिद्धांतों के प्रतिपादक का नाम आपको रखना, याद रखना जरूरी है। तो ये था, जैसे कि पूछ दिया कि समान अवयव या समान तत्वों के सिद्धांत किसने दिया था, तो थार्नडाइक ने दिया था। मानसिक अनुशासन का सिद्धांत किसने दिया था, विलियम जेम्स ने। सामान्यीकरण का सिद्धांत चार्ल्स वुड ने। आरोपण का सिद्धांत गेस्टाल्टवादियों द्वारा एंड आदर्शों व मूल्यों का सिद्धांत डब्ल्यू सी बैगली ने दिया है। ठीक है, तो यही याद रखना आपको जरूरी है।
तो दोस्तों ये था छोटा सा वीडियो अधिगम सीखने के स्थानांतरण के सिद्धांत के बारे में। I hope कि आपको अच्छे समझ में आया होगा। एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए। एंड चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं, जो भी मैं नया वीडियो नेक्स्ट टाइम अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।